सेवी ने option trading करने बालों के लिए तीन बड़े important change किया है जो कि 20 November 2024 से apply होंगे तो चलिए जानते हैं तीन बड़े changes क्या है सबसे पहले सभी index में lot size 12 दी गई है फ्रेंड 20 November 2024 से nifty 50 का lot size 25 था वो direct 75 हो जाएगा bank nifty 15 था वो direct 30 हो जाएगा तो यहाँ आपके सामने total list आ चुका है nifty financial service का जो changes होगा nifty midcap का जो changes होगा nifty next 50 का जो changes होगा BAC census का जो changes होगा BAC bank का जो changes होगा और BAC census 50 का जो changes होगा changes का list आपके सामने आच चुका है तो आप एक बाद देख लिए जिस तो बहुत बड़ा change होने वाला है Changes no.2 weekly expiry only nifty 50 और census में होएगी बाकी सबी index में weekly expiry के जागा में monthly expire होएगी Most important changes no.3 expiry के दिन additional margin की जरुरत परेगी दोस्ता आप देख सकते हैं एक्स्टेशन लॉस मार्जिन एमेल और टू पार्सन विल भी अपलीट टू सौर्ट पोजिचन और expiry दे फ्रेन अगर आपको फ्री में DMAT आकाउन ओपिनिंग करना है तो वीडियो का description में आपको लिंक म मिल जाएगी उस लिंक पर क्लिक करका आप आकाउन ओपिनिंग कर्श रखते हैं बहुत EGO में